लोकमानने बाल गंगा दर्तिलक जनता को राजनायतिक जंडे के नीचे लाना चाहते थे। उन्होंने ये समझ लिया था कि राजनायतिक उत्तेश्यों के लिए जन आंदोलन का कितना महत्व है। उन्होंने गणेश पूजा और शिवाजी महराज के वाशिकोत सब को सार्वजनिक त्योहारों का रूप दिया ताकि लोगों को अपने भूत काल पर गौरव हो। तिलक द्वारा प्रकाशित मराठी के केसरी और अंग्रेजी के मराठा समाचार पत्र दोनों ही सामाजिक और राजनेतिक न्याय की वकालत करते थे। इन पत्रों ने गरीबी के दलदल में फंसी जनता की आवाज उची ही। सन 1894 में पूना में चाफेकर बंधों ने प्रथम क्रांतिकारी संगठन स्थापित किया। उन्होंने इस संगठन के अंतरगत गणपती पूजा और शिवाजी उत्सव का आयोजन किया। इन में पढ़े जाने वाले गणपती श्लोक और शिवाजी श्लोक दोनों ही अंग्रेजी राज के खिलाफ थे। चाफेकर बंधू तीन भाई थे। सबसे बड़े थे दामोदर चाफेकर। इसके बाद बाल कृष्ण चाफेकर और सबसे छोटे थे वासुदेव चाफेकर। इन तीनों ने मिलकर जिस क्रांतिकारी संगठन को तयार किया था। उसमें देश भक्त नव्यूपकों को अंग्रेजी शासन के खिलाफ काम करने के लिए सैनिक प्रशिक्षन दिया करते थे। जगा जगा कसरत, कुष्टी, शस्त्र संचालन आदी का प्रशिक्षन शुरू हो गया था। इस तरह बड़ी संख्या में अनुशासित कारेकरता तयार होने लगे थे। सन 1897 में पूना में प्लेट भेला। सरकार की ओर सिन्युक्त, मिस्टर रैंड ने रोगियों को खोशने के बहाने घर-घर की तलाशी शुरू कर दी। मिस्टर रैंड ने इन तलाशियों के नाम पर जनता पर अत्याचार शुरू कर दिया। इससे लोग परेशान हो उठे। लोग मानने तिलक ने इन तलाशियों का विरोध करते वे कहा कि ये सब हमारे राश्ट्र की आत्मा को कुचलने के लिए किया जा रहा है। 22 जून 1897 को महरानी विक्टोरिया का साथवा राज्या भिशेक दिवस मनाया गया। पूना में भी खूब धूमधाम थी। खूब रोश्नी हुई। आतिश बाजी छूटी और ब्रिटिश अफसर खूब नाचे और छूमे। रात को घर लोटते हुए मिस्टर रैंट और उनके साथ ही लेटिनेंट आरेस्ट पर अचानक गोली चली। हत्यारे भाग निकले। इस खटना से सारे भारत के ब्रिटिश सक्ता चौक उठी थी। कि क्या फिर से क्रांती होने वाली है। चाफेकर बंधू ने ना सिर्फ इन हद्याओं को कुबूल किया बलकि ये भी माना कि हमने महरानी विक्टोरिया की मूर्ती पर कोलतार भी बोता है। उन्होंने कहा हमें खुशी है कि हमारे माथे पर वित्रोह का टीका लगा है। चाफेकर बंधू पर मिस्टर रैंट और लेटनेन आरेस्ट की हद्या के लिए मुकद्मा चलाया गया। और तीनों भाईयों को मृत्यु दंड दिया गया। पूना की यर्वदा जेल में दामोदर चाफेकर को 18 एप्रिल 1898 को। वासुदेव चाफेकर को 8 मई 1899 को और बाल कृष्ण चाफेकर को 12 मई 1899 को फासी दी गई। अब अंग्रेज लोकमाने तिलक की ओर मुडे। उन पर ये अभियोग लगाया गया कि 15 जून के केसरी में आपने जो लेख लिखा था वो भड़काने वाला था। और इसी कारण चाफेकर बंधू ने मिस्टर रांड और मिस्टर आरिस्ट के हद्या की। आप चूंकि क्रांती भड़काते हैं इसलिए आपको 6 साल कैद की सजा दी जाती है। लोकमाने तिलक की सजा के खिलाफ देश भर में आंदोलन शुरू हो गए। लोगों में क्रांती की आग सुलग उठी। लोग त्याग और बलिदान के लिए चल पड़े। महराष्ट के प्रसिद्ध क्रांतीकारी विनायक दामोदर सावरकर इस समय किशुरावस्था में थी। उन्होंने चाफेकर बंधूं के बलिदान से प्रिरित होकर प्रतिग्या की थी। मैं भारत माता के घुलामी की जंजीरें तोड़ने के लिए अपना पूरा जीवन समर्पित करता हूँ। विनायक दामोदर सावरकर ने लोकमान्य तिलक के विचारों से प्रभावित होकर मित्र मेला नामक संस्था की स्थापना की। विदेशी वस्त्रों की होली जलाई और स्वदेशी आंदोलन को बढ़ाया। सावर करने युवकों को संगछित करके उन्हें हथ्यारों से लैस होने का अहवान किया उनकी इस सशस्त्र क्रांती की पुकार ने मद्रास और बंगाल तक क्रांती की ज्वालाएं भड़का दी इनहीं दिनों स्वामी विवेकानंद देश के नविवकों में अपने राष्ट्र के अतीत के प्रती कौरफ और आत्मसंबान की भावना जगाने में जुटे हुए थी स्वामी विवेकानंद अपने गुरू रामकृष्ण परमहंस के मानफतावात की प्रचारत थी उन्होंने रामकृष्ण परमहंस के उप्देशों से भारतीय परमपरा की महानता को समझा था विदेश यात्र के बाद जब वो 1897 में भारत वापस आय तो उन्होंने पाश्चात्य संस्कृती की श्रेश्चता को चुनोती दी और कहा कि हम उनसे कहीं अधिक उंचे हैं उन्होंने देश के नव्युफकों से कहा तगड़े बनो मर्द बनो तुम ऐसे कर्म को अपनाओ जो हम में आस्था पैदा करें राश्ट्रिय आत्म सम्मान पैदा करें और गरीबों को भोजन तथा शिक्षा दिलाने के साथ साथ प्रीड़ुतों का कष्ट दूर करने का समर्थन करें हे वीर तु साहस करें गर्वित हो कि तू भारतिय है और बड़े गर्व के साथ ये कहें कि मैं भारतिय है और हरे एक भारतिय है मेरा भाई है भारत भुवी मेरे लिए सर्वोच स्वर्ग है भारत की भलाई मेरी भलाई कॉंग्रेस का ग्यार्वा अधिवेशन सन 1895 में हुआ था इसकी अध्यक्षता सुरेंद्रनात बैनरजी ने की थी सुरेंद्रनात बैनरजी ने इस अधिवेशन में धाई घंटे तक भाशन दिया था अब तक के कॉंग्रेस अधिवेशनों में सबसे लंबा भाशन यही था सन 1898 में लौट करजन भारत का वोई सुराय बन कर आया लौट करजन एक बेहत महत्वा कांग्शी, खमंडी, खठी और तुनक मिजाज व्यक्ति था वो दूसरों की सला की परवाह नहीं करता था, अपने आपको वो हमेशा सही समझता था और अपने माथ हतों की भावनाओं को निर्दैता से गुचलने में जरा भी संकोश नहीं करता था लौट करजन नहीं चाहता था कि भारतिये राष्टिये कांग्रेस एक ताकत के रूप में उभर कर ब्रिटिश सामराज्य के लिए खत्रा बने इंग्लिन में भारतिये मामलों के मंत्री मिस्टर हैमिल्टन से उसने कहा था पेरी एक महत्तो कांग्शा ये है कि मैं कॉंग्रेस के शांती पूरुवक्त निधन में सहायक बनूँ और जॉर्ज हैमिल्टन ने लौट करजन को शाबाशी देते वे कहा था अगर एक दो साल में कॉंग्रेस पूरी तरह लड़ख़ा जाती है तो उसके लोग का श्रे तुम्हें ही मिलेगा करजन ने अपने मनसूबों को पूरा करने के लिए पहला मुहरा शिक्षित मत्हमवर्ग को बनाया जिससे उसका राशनतिक प्रभाफ खत्म हो सके ऐसे लोगों में बंगाल का प्रभुथ वर्ग सबसे आगे था इसके लिए उसने उन्हें अलग थलग करने की उजना बनाई जो बाद में बंग भंग के नाम से जानी गई बंग भंग यानि बंगाल का विभाजन उपरी तोर पर इसलिए किया जाना था कि बंगाल प्रांत बहुत बड़ा है और प्रशासन छीक तरह से नहीं चलबाता लेकिन उसका वास्तविक उद्देशे ये था कि उस समुदाय की राजनेतिक एकता को छिन भिन्न कर दो जो सरकार के खिलाफ देश को नेत्रित्व काशित हुई तो उसके खिलाफ देश भर में आवाज उची अखबारों ने उसकी निंदा की और प्रस्ताफ का विरोध किया लोट करजन ने 18 फरवरी 1904 को बंग भंग के खिलाफ उच रहे जनता के प्रचार का जवाब देने के लिए पूर्वी बंगाल के चटगाउं ठा का और मैमन सिंग जिलों का दौरा किया उसने अपने भाशनों में जनता में सामप्रदाइक विश और अहंकार को उकसाया लेकिन फिर भी पूर्वी बंगाल की चनता पर उसके इन भाशनों का कोई असर नहीं पड़ा लोट करजन ने इस यूजना को लागू करने के लिए अधिकारियों और इंग्लेंड के शासकों से लंबी बाचीत की आखिर सन 1905 के आरंब में बंग भंग संबंधी लोट करजन के इरादे स्पष्ठ हो गए और उसी के साथ उखरा बंग भंग विरोधी जन आंदो नहीं दस चनवरी 1905 को कलकत्ता के टांग हॉल में हजारों लोगों की जनसभा में लोट करजन के बंग भंग संबंधी प्रस्ताव की खुल कर निल्दा हुई फिर जब ब्रिटिश सरकार ने बंग भंग प्रस्ताव को अंतिम रूप दे कर प्रकाशित किया तो जैसे आग में घी पड़ गया इसने सारे बंगाल को छब छोड़ दिया और सभी भारतियों ने चाहे वे किसी भी आयू जाती धर्म और वेवसाय के हो उन्हों ने जम कर विरोध किया साथ अगस्त को कलकत्ता के चाउन हॉल में हुई जनसभा बड़े एतिहासिक भात्व थी इस जनसभा में अपार जनसमू उमर पड़ा था शहर की अधिकांश दुकाने बंद रहे बंदे मात्रम के नारों से सारा आकाश उंज रहा था विभाजन नहीं चाहिए बंदाल एक है एक है एकता ही शक्ति है इस सभा में कासिम बाजार के अंबिका चरण मजुम्दार ने कहा भारत के इतिहास में एक नया अध्याई आरंब हो रहा है बंग भंग के साथ इस देश में राजनाइति का अंदोलन एक नई चरण में प्रवेश कर रहा है शीग्रही बंग भंग विरोधी अंदोलन बंगाल की सीमाओं से बाहर फैल गया उत्तरप्रदेश पंचाब महराश्ट्र और तमाम अन्यभागों में नई चाक्रति आ गई लोगों ने बड़े चोश से स्वदेशी और बॉयकॉट संबंधी प्रस्तावों को स्विकार किया 28 सितंबर को महालय के दिन कलकत्ता के काली घात मंदिर में धूमधान से विशेश पूजा का आयोजन किया गया पूजा के बाद भक्तों ने सामुहिक रूप से मा काली के सामने प्रतिग्या की जहां तक संभव होगा मैं विदेशी वस्तुओं का इस्तिमाल नहीं करूँगा ये प्रतिग्या पूरे बंगाल के काली मंदिरों में दोहराई गई आखिर 16 अक्तूबर 1905 को वो काला दिन आया जब विभाजन लागो हुआ और पेखफिल्ट फुलर ने नए प्रांथ के गवर्नर का पत संभाला इस दिन को बंगाल में पवित्र संकल्प और कहरे शोक का दिन माना गया सवेरा होते ही जुंड के जुंड लोग नंगे पाउं गंगा घाटों की ओर पढ़ने लगे वे भजन और राश्रगान गा रहे थे और वंदे मात्रम के नारे लगा रहे थे लोगों ने गंगा में जुपकी लगाई और एक दूसरे को बंधुत्व का प्रतीक राखी बाधी उस दिन सभी ने उपवास किया किसी भी घर में चूला नहीं जला तीसरे पहर लोग फेडरेशन हॉल की नीव रखने के समाहरों के लिए एकत्र हुई इस हॉल को समस्त बंगालियों की एकता के प्रतीक स्वरू बनाने का निश्चय किया गया था बंग भंग के विरोत में एक राश्ट्रे कोश खोला गया था जिसमें उसे दिन सत्तर हजार रुपए एकटा हो गय थी समाहरों में सुप्रसिद नयायविद और शिक्षा शास्त्री गुरुतास बैनर जी प्रमुख चिकित्सक नील रतन सरकार के साथ साथ बंगाल के शेर सुरेंदरनाथ बैनर जी अम्रित बाजार पत्रिका के संपादक मोतीराल खोश और कवी रविंदरनाथ छाकुर आदी बंगाल के सभी प्रमुख नेता मौजूद थे भवन के शिला न्यास से पहले अंग्रेजी में लिखी घोशना का बंगला अनुवाद रविंदरनाथ छाकुर ने पड़ा था जिसका आशय था बंग राष्ट्र के सारुजनिन विरोत के उपरांथ भी सरकार ने बंगाल का विभाजन कर दिया है इसलिए हम शपत लेते हैं और भोशना करते हैं कि हम बंग भंग के कारण पैदा होने वाली बुराईयों को दूर करने के लिए यथा शक्ती जो हो सकेगा वो सब कुछ अवश्य करेंगे और अपने राष्ट्र की एकता को आच नहीं आने देंगे इसके बाद बंग भंग विरोधी आंदोलन बड़ी तेजी से चला शीक्र ही इसका रश्टात्म क्रूप तयार किया गया जिसके अंतरकत, स्वदेशी, बॉयकॉट और राष्ट्री शिक्षा तथा स्वराज्य के लक्ष की ओर बढ़ने की च्छा को शामिल किया गया था पूरे बंगाल में वंदे मात्रम के उद्खोश के साथ जुलूस निकलने लगे, सरकार ने वंदे मात्रम पर प्रतिबंध लगा दिया 22 साल में पुलिस की कड़े निगरानी में प्रांतिय राश्नेतिक सम्मेलन का जुलूस शान्त और निहत्था था लोग धीमे धीमे कवी रश्नी कांत का ये गीत कुनगुना रहे थी इसका आशय ये था कि मां के दिये हुए मोटे कपड़े को सिर छुका कर स्विकार करो तुम्हारी मां दीन दुखी है इससे अधिक उसके वश की बात नहीं है जुलूस में शामिल लोगों की बाहों पर वंदे मातरम के बिलने लगे हुए थे आखिर थोड़ी दूर जाने के बाद पुलिस ने जुलूस पर आक्रमन कर दिया लोगों पर पुलिस की लाठिया बरसने लगी मार से तिल मिलाकर एक लड़के ने वंदे मातरम कहा तो पुलिस ने उसे तालाब में फीट दिया पुलिस ने उस समय इतने जुल्म किये कि सारे तेश में उसकी निंदा हुई पुलिस के दमन के बावजूत भी बारे साल में सम्मेलन हुआ और सुरंदेनाद बैनर जी ने अपनी ओचस वीवाणी में चन समू को संबोधित किया किन्तु बात में उन्हें किरफतार कर लिया गया और उन पर जुर्माना किया गया लोकमान ने बाल गंगाधर दिलक इस समय जेल से छुटकर आ गए थी उन्होंने केसरी में आपात स्थिथी आ गई है शीर्षक लेक में बंगाल विभाजन के विरोत और वहिशकार के पक्ष में जम कर प्रचार शुरू कर दिया उन्होंने कहा समय आ गया है कि स्वाराज की मांग की जाए टुकड़े टुकड़े सुधारों में काम नहीं चलने वारा पंजाब में आरे समाज ने स्वदेशी के सिध्धांत का प्रचार करने में बहुत बड़ी भूमिकाने भाई आरे समाज के प्रचारक लोगों को स्वदेशी वस्तों का प्रयोग करने के लिए प्रेणा देते हुए गाउं गाउं खुमे उत्तरप्रदेश में भी आनदूलन फैला, और स्वदेशी का प्रचार सभी जिलों में होने लगा जगा-जगा सभाएं हुई और स्वदेशी स्टोर खोले गए इसके साथ ही दक्षण भारत में ये आनदूलन फैला और वहां के अनेक जिले प्रभावित हुए इधर कॉंग्रेस में दो दल हो गए थे और स्वतंत्र रूप से कारे करने लगे थे गरम दल के नेता थे लोकमान्य तिलक और नरम दल के नेता थे गोपाल कृष्ण गोखले सुरंदेनात बैनर जी आदे तिलक का प्रभाव कॉंग्रेस में बराबर बढ़ रहा था वो राष्ट्री नेता बन चुके थे नरम दल वाले जानते थे कि यदि इस समय कॉंग्रेस के अध्यक्ष का चुनाव कराया तो तिलक भारी संख्या से जीट जाएंगे इसलिए कलकत्ता में जब कॉंग्रेस का 22 अधिवेशन हुआ तो उसके अध्यक्ष दादा भाई नौरो जी बनाए गए इस अधिवेशन में 1600 से अधिक प्रतिनिधियों ने भाग लिया था इस बार जनता ने बड़े उत्साह से इसमें भाग लिया था इस तरह बंग भंग के खिलाफ छेड़े गए आंधोलन ने जनता में ब्रिटिश सरकार विरोधी भावनाओं को बड़ी तेजी से बढ़ाया और चारों और असंतोश की लहर छा गई कर दो कर दो